दोस्तों काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और आज की जो वीडियो है ये slate pencil के ऊपर होने वाली है, slate pencil multani mitti. और इसके पहले तो मैंने बहुत सारी slate pencil और multani mitti के ऊपर ब्लॉग शूट किया है। और आज मैं जो प्लेस में आया हूँ दोस्तों, यहाँ पे धूप काफ़ी ज़्यादा है और देख सकते हो मुझे भी बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे जो slate pencil multani mitti है उसके अवशेष मुझे दिखे हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपनी राय मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो आपको पूरा ढेर दिख रहा होगा, सो दोस्तों ये है multani mitti का ढेर। ये पूरा चारों तरफ देखिए, यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले खुदाई हुई, तो खुदाई के दौरान यहाँ पे जो आप देख सकते हो ये multani mitti है, जिसके आपको पत्थर भी दिख रहे होंगे साइड में। और उस साइड से देखिए, ये देखिए मैं आपको ऊपर से लेके चलता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो इस साइड में अब भी इसी समय जो सुबह के समय खुदाई की गई है। और आप देख सकते हो जो बारीक बारीक मिट्टी के टुकड़े होते हैं ये चारों तरफ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखिए ये चारों तरफ आपको जो multani mitti है उसके अवशेष आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। दोस्तों अभी फ़िलहाल के समय मैं इस चीज़ को खाता नहीं हूँ, आप सभी को पता है। ये देखिए मैंने इसको तोड़ा है, अभी ये खाता नहीं हूँ, नहीं तो मैंने आपको इसको क्रंच करके भी दिखा दिया रहता, क्योंकि ये हार्मफुल है इसलिए मैं अभी इसे ईट नहीं करता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो मिट्टी में किस प्रकार से जो multani mitti slate pencil है वो इस प्रकार से पाई जाती है। दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये देखिए मैं आपको, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए जो multani mitti है वो यहाँ से आपको, ये देखिए, ये नज़दीक से दिखाता हूँ, ये देखिए। सो दोस्तों ये पूरी multani mitti है और हम इसे slate pencil भी कह सकते हैं। अभी मैं खाता नहीं हूँ तो इसको आपको टेस्ट करके बताया हूँ। ये हार्मफुल है बट इसे नहीं खाना चाहिए, पर काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी कि उन्हें जो multani mitti है और जो slate pencil उसके जो खदानें होती है वो देखना था। मैंने आप सभी को बताया था कि multani mitti slate pencil काफ़ी आसानी से मिल जाती है, यानी उतनी तकलीफ़ नहीं होती है, आपके भी शहर में होती होंगी। बट हर जगह का टेस्ट अलग होता है, हर जगह की मिट्टी अलग होती है, कहाँ की लाल होती है, कहीं की काली होती है, किसी की भूरी होती है। तो उसी प्रकार से यहाँ से आप देखिए, और इसके आगे वाले अगर प्लेस में जाऊँगा आप दोस्तों, यहाँ से पचास साठ किलोमीटर की दूरी पे, तो उस जगह हमको जो है लाल मिट्टी देखने को मिलेंगी, बट यहाँ पे जो है भूरे रंग की मिट्टी है। और यही दोस्तों slate pencil multani mitti आप जो कह सकते हो वो चीज़ हमको यहाँ पे दिखती है। दोस्तों ये देखिए मैं आपके सामने और एक बार उठाता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से ये जो मिट्टी है देखने को मिलती है हमें। इसे मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितने आसानी से टूट रही है, देखिए ये देखिए दोस्तों, ये चारों तरफ आपको मिट्टी ही मिट्टी दिखाई देंगी। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे कि उन्हें देखना था कि slate pencil और multani mitti किस प्रकार से निकलती है, तो आज के इस ब्लॉग में मैं आपको दिखा दिया हूँ। और अभी मैं फ़िलहाल राजस्थान की ओर जाने वाला हूँ और राजस्थान में आप सभी को पता है slate pencil से काफ़ी बड़े पैमाने पे जो उत्पादन वहाँ से ही होता है। तो और मनसूद करके एक गांव है एमपी में, वहाँ पे भी slate pencil multani mitti का जो कारखाने हैं काफ़ी ज़्यादा पैमाने पे है। तो उस साइड में हम जाएंगे और वहाँ से मैं आपको पूरा दिखाऊंगा कि slate pencil को कैसी आकार दिया जाता है, slate pencil कैसी बनती है, multani mitti कैसी बनती है और वो कहाँ से निकलती है, उसके गोडाउन कैसी होती है, सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको उस ब्लॉग में दे दूंगा। बट आज के इस ब्लॉग में मैंने आपको ये प्लेस दिखा दिया हूँ और आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मैंने क्रंच नहीं किया बट उस जगह जाऊंगा तो मेरे साथ ऐसे बंदे को लेके जाऊंगा, वो ज़रूर क्रंच करेगा और आपको बता देगा। तो उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छी लगी होंगी। और इस जगह बहुत धूप है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कुछ ही समय में मैं वहाँ के वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। तो चलिए मिलते हैं हमारे next video में, तब तक के लिए जय हिंद।